खगडिया जिले में पदस्थापेट चिकित्सा पदादिकारी और करमचारी को रिश्वत लेते वे रंगे हातों ग्रफतार किया है बताया जा रहा है कि मन्चाहा पोस्टिंग करवाने के नाम पर एक महिला करमचारी से एक लाख पचास हजार रुपई की मांग की थी जिसके बाद पेडित ने इसकी सूचना निग्रानी विभाग को दी इसी आधार पर निग्रानी टीम ने दोनों को धर्द बोचा निग्रानी टीम ने बताया कि चिकित्सा पदादिकारी डॉक्टर स.C. सुमन और करमचारी राजेंद्र कुमार पर सक्त कारवाई की जाएगी रूवी कुमारी परिचारी का है अनुमंडरली अस्पताल गोगरी उनका बेतन अगस्ट 2020 से फरवरी 2021 तक का भुगतान नहीं हुआ था जिसके लिए ये मिले बड़ावावू से बड़ावावू का नाम है राजेंदर प्रशाथ सिना उनके द्वारा 50,000 रुप्या रिस्ट अवादा में नशेडियों के खिलाफ महिलाओं को गुस्सा फूट पड़ा है महिलाओं के एक समून इस बारे में एसपी से मुलाकात की पिडित महिलाओं का कहना है कि जिले में शराब कारोबारी खुले आम नशे का कारोबार करते हैं इस दोरान उन्हें यान्य लड़कियों को पढ़ाई के लिए जाते वक्त शेडखानी की जाती है इतना ही नहीं बलकि उनका हाथ पकड़कर जबरदस्ती करने की कोशिश भी होती है और जब विरोध किया जाता है तो मार पीट की जाती है पिडितो का कहना है कि नशेडियों के चलते घर से निकलना मुश्किल हो गया है एस्पी ने सभी को उचित कारवाई का हाश्वा संदिया है बगहा के चौतरवा से व्यवसाई दिपंकर सिंग बीते सोंवार से लापता है परिजनों ने थाना में आवेदन दिया है लेकिन कई दिन बीत जाने के बाद भी अभी तक कुछ पता नहीं चल सका व्यवसाई का मुबाइल बंद आने से परिजनों को किसी अनहोनी का डर भी सता रहा है समस्तेपुर में रोसडा में ट्रांसफोर्मर के फटने से आग लग गई हाथसे में सड़क पर खड़ी टेंपो जल कर खाग भी हो गई साथी गुजर एक युवक और युवती भी जुलस गए दोनों को नुमंडिलिया इस्पिताल रोसडा में भरती करवाया गया है घटना रोसडा के महवीर चौक के पास बताई जा रही है सुचना पर थाना देक्षर सीओ और बिजली जेई ने पहुच कर स्थिति का जैजा लिया है आज यह डर्यक दूज़ा साथ जिसमें गिए दुचार को आदमी को उसका तील का छिटा पदा एसके बाद आदमी उचा भागने लगा गिए थे भाने लगा दहाने लगा दहाई भाया तदो देखे कि ये तत्रस में समढ़ से झाल